बात करते हैं Lutyens zone में बंदर भगाने का जो तरीका अपनाया जा रहा है वो देश विदेश में सुर्खियाँ बटोर रहा है। बंदरों के उत्पात का मामला संसद में भी संसद में भी उठा। इसके चलते 40 लोग बंदरों की भाषा बोलकर बंदरों को भगा रहे हैं।
ये बंदर से आदमी नहीं बल्कि आदमी से बंदर बनने का कारोबार है। प्रमोद और महेंद्र जैसे 40 लोग हैं जो बंदरों को भगाने के लिए लंगूरों की सी आवाज निकाल रहे हैं। लेकिन हमने देखा कि आवाज से ज्यादा बंदर इनकी गुलेल से डरते हैं।
ये सर तीन आवाज़, ये बंदर, लंगूर और आदमी की तीनों मिक्स आवाज़ होती हैं। पहले लंगूर हमारे पास लंगूर थे जो कि अब गवर्नमेंट ने ख़त्म करा दिए। तो हम लंगूर के बाद भी हमको लंगूर को देख देख के हमको सीखनी पड़ी। तो वही काम जो लंगूर करता था वही काम अब हम, हम करते हैं।
दिल्ली के वीआईपी इलाके में बंदर भगाने के इस अजूबे कारोबार ने प्रमोद को भी वीआईपी बना डाला है। देसी विदेशी मीडिया में इनके इंटरव्यू हो रहे हैं और वो तरीका पूछा जा रहा है जिससे ये बंदरों को खौफजदा करते हैं।
It's a very interesting solution because not not usual, you know.
ये बहुत दिलचस्प तरीका है क्योंकि ये सामान्य नहीं है।
It's not like um, usual monkey catcher just catch on the streets and uh, move to another place, yeah, like a sanctuary or something.
आमतौर पर बंदर पकड़ने वाले यहाँ से बंदरों को पकड़कर जंगलों में छोड़ देते हैं।
हालाँकि पहले बंदर भगाने के लिए लंगूरों का इस्तेमाल होता था, लेकिन लंगूरों के ऐसे इस्तेमाल पर रोक लग गई। बंदरों को भी पिंजड़े में बंद करना गैर कानूनी हो गया, इसलिए लोगों को लंगूर बनना पड़ रहा है। बंदरों को भगाने का जिम्मा जिन विभागों के पास है उन्हें कायदे कानून में जकड़ दिया गया है और बंदर आज़ादी के साथ में घूम रहे हैं। यही वजह है कि लाखों रुपए खर्चा करने के बावजूद इस तरह के इलाकों में जहां आम आदमी आपको हर जगह नहीं आता जाता मिलेगा, वहां आज की तारीख में आपको बंदर घूमते मिल जाएंगे। नई दिल्ली से कैमरा पर्सन जगदीश प्रकाश के साथ रवि रंजन शुक्ला, NDTV India.